नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे जया एकादशी से संबंधित सभी महत्वपूर्ण बातें, जैसे कि जया एकादशी का व्रत हमें कब रखनी है, व्रत का पारण हमें कब करनी है, पारण में कौन-कौन सी चीज़ें खानी है, हमें किन चीज़ों का दान करनी है, किस देवता की पूजा करनी है, सुहागिन महिलाओं को कौन से कार्य नहीं करने हैं, तमाम इसी प्रकार के बहुत सारे महत्वपूर्ण बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो सबसे पहले बता दूं, माघ मास के शुक्ल पक्ष की ekadshi को ही हम जया एकादशी के नाम से जानते हैं। जया एकादशी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि श्री कृष्ण ने कहा था कि इस व्रत को जो रखते हैं और करते हैं उन्हें किसी भी प्रकार के अगर उनके द्वारा हत्या हुई है, जैसे ब्रह्म हत्या, गौ हत्या, किसी भी प्रकार की हत्या, तो उन सभी पापों से उन्हें मुक्ति मिलती है। तो अगर आपके द्वारा किसी प्रकार का पाप हुआ है तो जया एकादशी का व्रत रखने से ऐसा माना जाता है कि हर पाप जो है हमारे नष्ट हो जाते हैं और उससे हमें मुक्ति मिलती है। तो आप चाहें तो रख सकते हैं, ठीक है। ये शुक्ल पक्ष की ekadshi है, अधिकतर लोग रखते हैं, ठीक है। माघ में आपको मालूम होगा बहुत सारे लोग माघ स्नान भी करते हैं, जैसे कि कार्तिक स्नान किया जाता है, ठीक उसी प्रकार से बहुत सारी जो महिलाएं हैं, माताएं हैं, बूढ़े बुजुर्ग अधिकतर करते हैं, आजकल तो नए लोग भी कर रहे हैं, तो माघ का स्नान भी करते हैं। तो माघ के महीने में आपको मालूम ही है कि हम शिव जी की भी पूजा करते हैं और विष्णु भगवान का भी, कृष्ण जी की भी आप पूजा कर सकते हैं। ekadshi के दिन आप जरूर कीजिए। अब चलिए जान लेते हैं कि ekadshi का व्रत हमें कब रखनी है। तो ekadshi का व्रत हम एक फरवरी को रखेंगे। दिन क्या है? बुधवार, ठीक है। ekadshi युक्त द्वादशी का जो दिन पड़ता है ना, व्रत होता है, वो बहुत ही अच्छा होता है। तो आप जैसे दोपहर से द्वादशी तिथि भी प्रारंभ हो जा रही है, तो ekadshi, द्वादशी युक्त जो ekadshi होता है उसमें व्रत रखना बहुत ही शुभ और फलदायक माना जाता है। तो आप लोग एक फरवरी को व्रत रखेंगे, ठीक है। और अगली चीज़ क्या है कि आप लोग ज़रूर पूछते हैं कि दीदी बाल कब धोएं, बाल कब धोएं। तो जो अभी तक बाल नहीं धोए हैं, बाल धोने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप नॉनवेज वगैरह ना खाए हैं, मतलब नहीं खाए हैं, तो आप जो है ठंडी का दिन है, बचाकर आप लोग रहिए। मंगलवार को बहुत सारी महिलाएं बाल नहीं धोती है, जैसे दसवीं के दिन, तो आप ना धोएं। लेकिन अगर मान लीजिएगा आपको धोना है, धोकर ही व्रत रखना है, तो मंगलवार को बाल धो सकते हैं, शाम को भी धो सकते हैं। अगर मान लीजिए सुबह में आप लोग नहीं धोए हैं तो आप लोग धो सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए तबीयत ख़राब है, कुछ प्रॉब्लम है, तो गंगा जल का छिड़काव कर लीजिएगा। और सिर के ऊपर से ekadshi के दिन महिलाओं को, सुहागिन महिलाओं को बाल गीला नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि सही नहीं होता है। तो आपको लग रहा है कि जैसे हम लहसुन प्याज वगैरह खाएं, ऐसे तो लहसुन प्याज लोग दसवीं तिथि से ही नहीं खाते हैं। तो आप देख लीजिए, अगर खा लिए हैं गलती से तो अपने ऊपर गंगा जल का छिड़काव कर लीजिएगा, ठीक है। और आपको जैसे महिलाओं को बाल नहीं धोनी है एकादशी के दिन, मैं बहुत पहले ही आपको बता चुकी हूँ कि एकादशी के दिन, अमावस्या के दिन और पूर्णिमा के दिन बाल नहीं धोनी चाहिए महिलाओं को, पक्का इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। और सिर अगर हो सके तो गीला भी ना करें, बाकी आप लोग आपकी मर्जी है। और अगर मान लीजिए मासिक धर्म में भी लड़कियां हैं, महिलाएं हैं, तो एकादशी के दिन बाल ना धोएं, बच कर रहिए। ये भी हो गया। अगली चीज़ क्या है कि एकादशी के दिन हमें कौन कौन सी चीज़ों का दान करनी चाहिए। तो देखिए, दान में आप फल फलहार का दान कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। विष्णु भगवान के नाम पर माघ का महीना चल रहा है तो आपको मालूम ही है, तिल का दान भी आप लोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आ, तिल का दान, हल्दी का दान और भी चीज़ों का, जैसे पीला चीज़ों का भी आप जो ज़रूरतमंद लोग हैं जिसको आप देना चाह रहे हैं, आप एकादशी के दिन भी दान कर सकते हैं, या आप द्वादशी के दिन अनाज का भी दान किया जाता है। आप द्वादशी के दिन कपड़ा, वस्त्र, बर्तन जो चाहें द्वादशी के दिन कर सकते हैं। लेकिन एकादशी के दिन हम व्रत रखते हैं तो केवल फल फलाहार का ही, जो फलहारी चीज़ें हैं उन्हीं का दान कर सकते हैं, और साथ में वस्त्र वगैरह, बर्तन, ग्लास, लोटा, ये सब चीज़ें आप दान कर सकते हैं। टोटल आपकी मर्जी है, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद से चलिए अब आगे जान लेते हैं कि आपको उस दिन गंगा स्नान करनी चाहिए। माघ का महीना चल रहा है, सभी को मालूम है, और आप चाहें तो गंगा स्नान भी एकादशी के दिन जाकर कर सकते हैं, जो कि बहुत फलदायी है हमारे लिए, बहुत ही अच्छा होता है अगर हम एकादशी के दिन, जया एकादशी के दिन जाकर गंगा स्नान, तो अगर सुविधा है तो जा सकते हैं, नहीं है तो अपने घर में बाल्टी के पानी में गंगा जल, तिल डालकर भी आप लोग स्नान कर सकते हैं। माघ के महीने में तिल का बहुत अधिक महत्व है, सभी को मालूम है। और एकादशी के दिन हमें चावल नहीं खानी है, जो व्रत नहीं रखेंगे वो भी बचाएं। एकादशी के दिन अगर चावल नहीं खाते, आप रोटी खाते हैं तो आपको व्रत का आधा लाभ मिल जाएगा। तो इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा, अगर केवल आप रोटी खा लेते हैं और व्रत नहीं रखते हैं तो आपको आधा लाभ मिल जाएगा, लेकिन व्रत रखें तो संपूर्ण लाभ मिलेगा। तो ये भी हो गया। द्वादशी के दिन हमें क्या क्या करनी है, तो देखिए द्वादशी के दिन हमें सूर्योदय से पूर्व, ऐसे तो एकादशी को उठेंगे ही, द्वादशी के दिन भी आपको उठ जानी है पूजा अर्चना करके, और हमें व्रत खोलनी है। तो किसी भी व्रत में मैं बहुत पहले ही बता चुकी हूँ, पारण के दिन भी आप अपने मुख में ब्रश वगैरह ना डालें, दातुन का ही प्रयोग करें, क्योंकि सबसे पहले वही हम मुंह में डाल लेते हैं और ब्रश जो है जूठा रहते हैं, तो इसलिए दातुन का प्रयोग करें। आप जो है एकादशी के दिन भी कर सकते हैं, द्वादशी के दिन भी दातुन अगर मिले तो आप लोग यूज कीजिए, अगर नहीं मिलता है तो आप लोग क्या कीजिएगा कि नया ब्रश भी इस्तेमाल के लिए रख लीजिए, व्रत के लिए। मैं हमेशा समझाती हूँ कि व्रत के लिए रख लीजिए, ऐसा ना हो कि द्वादशी के पारण के लिए हम उठें और ब्रश कर लिए, मत कीजिएगा, जूठा ब्रश मत कीजिएगा, नया हो तो कर लीजिएगा।
तो ये भी क्लियर हो गया। और द्वादशी के दिन आपको केवल रोटी खानी है, घी में बने हुए व्यंजन खाने, जो भी मतलब आप खाना चाहते हैं, चा जैसे कि बैगन वगैरह, मूली वगैरह नहीं खाते हैं। और जो व्रत नहीं रखे हैं उनको एकादशी के दिन भी ये सभी चीज़ें, मसूर की दाल वगैरह नहीं खानी चाहिए और द्वादशी में तो खाना ही नहीं है। तो अरहर की दाल हो, मूंग की दाल हो, कई लोग मूंग भी नहीं खाते, लेकिन अरहर की दाल, चने की दाल आप लोग खा सकते हैं। घी से बना हुआ तड़का लगाकर सब्जी में आलू के या जो सब्जी आपको पसंद है खा सकते हैं, घी में बना हुआ। चावल नहीं खाएंगे, रोटी खाएंगे। क्लियर हो गया। अब चलिए जान लेते हैं कि पारण का शुभ मुहूर्त क्या है। तो सबसे पहले एक चीज़ और बता दूं कि देखिए, जब आप विष्णु भगवान का पूजा कीजिएगा तो उसमें तुलसी दल एकादशी के दिन जरूर डालनी है। और तुलसी दल मंगलवार है तो आज भी नहीं तोड़ सकते और कल एकादशी के दिन तो तोड़ ही नहीं सकते। तो आप क्या कीजिएगा, पहले से अगर तुलसी पत्र रखी हैं या पौधे के पास दो चार झड़ा है तो ज़रूर डालिएगा। विष्णु भगवान का जैसे भोग ना तुलसी दल के बिना अधूरा माना जाता है। अगर आप लोग थोड़ा सा भी ध्यान से पूजा पाठ करती हैं तो ज़रूर तुलसी दल डालिए। नहीं है तो मान लीजिए वो भी नहीं है तो आप क्या कीजिएगा, भगवान को जो पुष्प वगैरह चढ़ाइएगा उसमें से भी डाल दीजिएगा, लेकिन तुलसी दल ही अनिवार्य है, मिले तो ज़रूर डालिए। क्लियर हो गया। अगली चीज़ क्या है कि तुलसी जी की पूजा बहुत सारी मेरी बहनें पूछती हैं कि एकादशी के दिन करें या ना करें। तो देखिए, एकादशी के दिन तुलसी जी को जल नहीं देते हैं। क्यों नहीं देते हैं? और अक्षत वगैरह भी नहीं चढ़ाते हैं। क्यों नहीं चढ़ाते हैं? कि तुलसी माता जो है ना विष्णु भगवान के लिए व्रत रखती हैं, तो इसलिए वो निर्जला व्रत रखती हैं, इसीलिए उसमें तुलसी माता के जड़ में, पौधे में हम जल नहीं देते हैं, लेकिन पूजा जरूर करेंगे। अगर तुलसी जी की ही हम पूजा नहीं करते हैं तो फिर हमारा व्रत जो है अधूरा माना जाता है। तो तुलसी जी की पूजा आप लोग ज़रूर कर लीजिएगा। और तुलसी जी की पूजा में धूप बत्ती दिखाना है, दिया दिखाना है, ये सभी चीज़ें दिखाकर आप तुलसी माता का जो ही आरती वगैरह जानती हैं, मंत्र जानती हैं, वो कह लीजिए, लेकिन आपको जल नहीं डालनी है, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। ये भी क्लियर हो गया। अगली चीज़ क्या है कि चलिए अब पारण का शुभ मुहूर्त जान लेते हैं। तो देखिए, एकादशी का व्रत हम एक फरवरी को रखेंगे और द्वादशी का पारण हम दो फरवरी को करेंगे। दोपहर चार बज के कुछ मिनट तक है, चार बज के छब्बीस मिनट तक है द्वादशी तिथि। तो आप लोग आराम से सुबह में ही हमें किसी भी जैसे द्वादशी का पारण करनी चाहिए, सूर्योदय के बाद ही करनी चाहिए, बहुत सुबह सुबह नहीं करनी चाहिए। तो शुभ मुहूर्त बता दे रही हूँ कि देखिए, सात सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से लेके दस बजकर पंद्रह मिनट तक शुभ मुहूर्त है। इसी के अंदर में आप लोग जल्दी से सुबह सवेरे सब अपना भोजन वगैरह तैयार कर लीजिए और भोजन कर लीजिएगा। भोजन से करने से पहले क्या-क्या करनी है, तो आप जैसे दान के लिए कोई चीज़ तो पहले निकाल देनी है, भोजन करने से पहले आप जो ही चीज़ें दान करना चाहते हैं अपने सामर्थ्य के अनुसार। ऐसा नहीं है कि हो हल्ला में इतना करे वैसा करे, नहीं, जितना आप दे सकते जितना के लिए सक्षम है आप उतना ही दीजिए, लेकिन ज़रूर कुछ अपने हाथों से दान कर दीजिएगा। ये भी हो गया। और भोजन जब लेकर आप करने बैठती हैं तो अग्रासन, मैं हमेशा बोलती हूँ, पहला जो भोजन है निवाला है, आप गौ माता के लिए भी निकाल सकते हैं या अपने घर में बच्चों के लिए या कोई बहू बेटी है या किसी को पहले हाथ में रख कर ही, भगवान को तो पहले लोग भोग लगाते हैं, आप चाहे तो भोग भी लगा सकते हैं अगर शुद्ध से बनाए हैं अच्छे से तो, तो आप जो है भगवान को भोग भी लगा सकते हैं। और लगाकर जब भोजन करने बैठते हैं तो किसी न किसी को पहले दे लीजिए, उसके बाद ही आपको ग्रहण करनी चाहिए। गौ मिल जाए गौ माता तो और भी अच्छा है, उनके लिए पहले अग्रासन निकाल देते हैं, फिर हम भोजन करते हैं। सारी बातें क्लियर हो गई। अभी आशा करती हूँ कि आप लोग को समझ में आ गई होगी पूरी बातें। और सात बज के ग्यारह मिनट से लेकर दस बजकर पंद्रह मिनट तक है सुबह में, क्लियर हो गया। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था, फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए।